Corona से निपटने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने देश भर में 21 दिनों का lockdown जारी करने का ऐलान किया था, जिसकी समय अवधि कल यानी 14 अप्रैल को खत्म हो जाएगी। कोरोना के इस काल में PM Modi ने कई बार संबोधन कर देशवासियों से कई अपील की। वहीं अब दोबारा PM Modi कल सुबह यानी 14 अप्रैल को सुबह 10 बजे देश के नाम संबोधन करने वाले हैं। हालांकि कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए ये तय माना जा रहा है कि प्रधानमंत्री 30 अप्रैल तक lockdown को बढ़ा सकते हैं। गौरतलब है कि पिछले हफ्ते प्रधानमंत्री ने देश के सभी मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत की थी। इस बैठक में कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने lockdown बढ़ाने की बात कही थी। हालांकि इस बैठक के बाद कई मुख्यमंत्रियों ने संकेत भी दिए हैं कि PM Modi जल्द ही lockdown बढ़ाने पर फैसला लेंगे। इसके अलावा कई राज्यों में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए अपने अपने राज्यों में lockdown को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया है। इनमें महाराष्ट्र, पंजाब, पश्चिम बंगाल और ओडिशा शामिल है। देश भर में अब तक करीब 9,152 से ज़्यादा लोग कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुके हैं, जबकि 308 लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं करीब 642 लोग ठीक होकर अपने घर भी जा चुके हैं। वहीं करीब 857 लोग ठीक भी हो चुके हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.